हमारे सभी दर्शकों को सादर प्रणाम, जय श्री कृष्ण। आज का हमारा विषय है, क्या प्रेम विवाह में कुंडली मिलान की आवश्यकता है या मुहूर्त शुद्धि की आवश्यकता है? वैसे प्रश्न बड़ा महत्वपूर्ण है और ऐसे प्रश्न भी हमारे पास आते हैं। कोई लड़का है, किसी लड़की से प्रेम करता है, पसंद करता है और विवाह करना चाहता है, तो प्रश्न उठता है कि क्या कुंडली मिलान करें, और यदि कुंडली मिलान उन्होंने कर भी दी तो वहाँ पर गुण कम मिल रहे हैं, ऐसी स्थिति में क्या करें? क्या कुंडली मिलान को देखना चाहिए? या कोई लड़की किसी लड़के से प्रेम करती है, प्रेम विवाह की स्थिति में यदि गुण मिलान कम हो रहे हैं तो क्या करें? क्या कुंडली मिलाना ज़रूरी है? यह प्रश्न उठता है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, पूरे वीडियो को ध्यान से देखें। छोटी सी जानकारी है, कम समय में इसको समाप्त कर दूंगा, लेकिन ध्यान से पूरा वीडियो देखें और पसंद आए तो इसे शेयर भी अधिक से अधिक करें, क्योंकि आज के समय में यह विषय बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण है और ऐसी स्थितियां बन रही है। तो यहाँ पर ज्योतिष शास्त्र में देखें तो पुराने शास्त्रों में लव मैरिज जैसा शब्द नहीं लिखा हुआ है, वहाँ पर इस, इसको गंधर्व विवाह में लिखा गया है। वहाँ गंधर्व विवाह के बारे में ज़रूर लिखा गया है। गंधर्व विवाह का सीधा अर्थ है कि अपने जो अग्रज हैं, आपके परिवार के जो बड़े सदस्य हैं, माता पिता, दादा दादी या परिवार के जो बड़े सदस्य हैं, उनसे बिना पूछे आप अपनी पसंद से, जैसे कोई लड़की है उसने किसी लड़के को पसंद कर लिया, माता पिता से नहीं पूछा और विवाह कर लिया। हालांकि इसमें फेरे का भी नियम है, मंदिर में जाकर शादी की और माता पिता को बाद में बताया। हालांकि ऐसा विवाह हिंदू धर्म के हिसाब से मान्य कहलाता है। तो प्रेम विवाह की स्थिति में कुंडली मिलान करें या ना करें, गंधर्व विवाह प्रेम विवाह में कुंडली मिलान जरूरी है या नहीं? तो ज्योतिष शास्त्र की अनेक जो पुस्तकें हैं जिसमें मुहूर्त का वर्णन मिलता है, मुहूर्त के शास्त्र हैं, उनमें स्पष्टतया लिखा है कि यदि आप किसी से प्रेम करते हैं, सबसे पहले तो यह समझ लें कि यहाँ पर प्रेम विवाह करना चाहते हैं तो प्रेम का अर्थ क्या है, इसको भी समझना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि आप किसी से प्रेम करते हैं, इसका सीधा सा अर्थ है कि समर्पण की भावना है, किसी प्रकार का लोभ लालच नहीं है, मन में किसी प्रकार का द्वेष नहीं है, गुस्सा नहीं है, तो समर्पित हैं एक दूसरे के प्रति, लालच बिल्कुल नहीं है। आज के समय में देखें तो बहुत सी बार ऐसा प्रेम भी होता है कि अच्छा पैकेज देख लिया, पसंद कर लिया, अब इसी से शादी करनी, तो वहाँ पैकेज नहीं आता है। जहाँ प्रेम विवाह होता है वहाँ सारी स्थितियाँ एक दूसरे से जुड़ाव वाली होती है, प्रेम वाली होती है। वहाँ धन का महत्व नहीं होता है, वहाँ एक दूसरे के प्रति प्रेम का महत्व होता है। सुख दुख में साथ निभाना, वैसे सामान्य तरीके से विवाह करें तब भी नियम यही है कि एक दूसरे का सुख दुख में हम साथ निभाएं, यही वचन हम देते हैं। लेकिन प्रेम विवाह में तो फिर महत्वपूर्ण बात यही उठती है कि अगर आप सच्चा प्रेम करते हैं तो वहाँ पर फिर ये सारी स्थितियाँ, लालच, ईर्ष्या, द्वेष नहीं होना चाहिए। मेरे पास बहुत सारे ऐसे मिलान भी आते हैं कि लड़का अच्छी नौकरी कर रहा है, लड़की भी अच्छी नौकरी कर रहे हैं, दोनों साथ में हैं, दोनों का पैकेज भी अच्छा है, लेकिन किसी कारणवश लड़के ने नौकरी छोड़ दी, खुद का व्यवसाय शुरू कर दिया। ऐसी स्थिति में लड़की उससे विवाह करना फिर नहीं चाहती है, ऐसी स्थिति भी बनती है। तो क्या इसे प्रेम कहेंगे? या ऐसी स्थिति बन गई कि लड़की की स्थिति खराब हो गई, लड़की का हाथ पैर कहीं टूट गया या और कोई ऐसी स्थिति बन गई, चेहरा खराब हो गया, तो क्या वहाँ पर भी फिर प्रेम समाप्त हो गया? तो यहाँ पर प्रेम का अर्थ समझना बहुत ज़रूरी है। तो गंधर्व विवाह, वास्तविक प्रेम विवाह यदि आप करना चाहते हैं तो ज्योतिष शास्त्र में क्या लिखा है, सिंपल सी एक लाइन में बात लिखी है कि किसी भी प्रकार की पंचांग से संबंधित शुद्धि आपको नहीं देखनी है। ना तो कोई मुहूर्त देखने की आवश्यकता है, ना ही कुंडली मिलान की आवश्यकता है, और कोई शुभ अशुभ योग देखने की भी आवश्यकता नहीं है अगर आप सच्चा प्रेम करते हैं तो। ज्योतिष शास्त्र में तो स्पष्ट ये बात लिखी हुई है कि आप किसी से सच्चा प्रेम करते हैं, वास्तव में प्रेम विवाह की स्थिति है, तो वहाँ पर ये सारे नियम नहीं देखने चाहिए, इन नियमों के पीछे नहीं पड़ना चाहिए। लेकिन आज के समय में हम देख रहे हैं कि प्रेम विवाह की परिभाषा ही बदल चुकी है। उसको प्रेम विवाह कहते ज़रूर हैं, लेकिन जैसे ही शादी की और कुछ समय बाद मान लीजिए लड़के का कामकाज थोड़ा भी मंदा हुआ, लड़की छोड़कर चली जाती है, या लड़की के साथ कोई विपत्ति आई तो लड़का छोड़कर चला जाता है, या लड़की को संतान नहीं हो रही है तो लड़के ने छोड़ दिया, या और कोई बात आ गई जिससे रिश्ता टूट गया। तो रिश्ता जहाँ टूटता है वो वास्तव में प्रेम नहीं कहलाता है। तो ज्योतिष शास्त्र की अनेक पुस्तकों में गंधर्व विवाह प्रकरण अगर आप पढ़ेंगे तो वहाँ पर आपको सारी बातें मिल जाएगी कि वहाँ पर ये सारे नियम कायदे लागू नहीं होते हैं। आप सीधा विवाह करें, फेरे लेने का नियम ज़रूर है, विवाह करें और फिर माता-पिता को भी बताएं, तो ये सारी स्थिति होती है। तो उसमें ये नियम लागू नहीं होते हैं। कुंडली मिलान और मुहूर्त देखना कि अच्छा मुहूर्त देखें, कब फेरे लेंगे तो बहुत अच्छी स्थिति रहेगी, इसका मतलब आपके मन में डर है।
आपको भय है कि आपका रिश्ता टूट जाएगा, रिश्ता टूट जाए ऐसा भय हो तो वह प्रेम कोई काम का नहीं है। इस बात को समझना भी बहुत ज़रूरी है। तो सद्भावना होनी चाहिए, एक दूसरे के प्रति प्रेम की भावना होगी तभी जाकर यह स्थिति मजबूत होती है और ऐसा विवाह ही शुभ विवाह कहलाता है। मान लीजिए यदि नाड़ी दोष जैसे बड़े दोष भी आ रहे हैं, मिलान कर रहे हैं, मान लीजिए प्रेम विवाह में नाड़ी दोष भी देख रहे हैं या बकुट दोष भी देख रहे हैं, तो उसके भी समाधान है। जो नियमित पूजा पाठ करता है, महामृत्युंजय मंत्र का जाप करता है, उनको कोई समस्या नहीं रहती है। इस बात को समझना भी बहुत ज़रूरी है। तो आपने जाना कि वास्तव में प्रेम विवाह में क्या नियम है, ज्योतिष शास्त्र में क्या लिखा है, मुहूर्त शास्त्र में क्या लिखा है। अनेक पुस्तकों में इस को आप पढ़ सकते हैं, इस विषय को समझ सकते हैं, उसके बाद आप निर्णय भी ले सकते हैं। लेकिन सारी बात आपके सामने क्लियर है और आपको समझना पड़ेगा कि प्रेम विवाह किसे कहते हैं, वास्तव में प्रेम विवाह की उसका अर्थ क्या होता है, उसके मायने क्या होते हैं, उसके बाद में ही विवाह का निर्णय करें। अगर जो मैंने स्थितियां बताई, बुरी स्थितियां, ऐसी स्थितियां बन रही है तो फिर वहाँ पर वह प्रेम विवाह सफल नहीं होता है, वहाँ समस्या होती है। तो वहाँ उस विषय को समझना भी बहुत ज़रूरी है। और वीडियो पसंद आए तो अधिक से अधिक शेयर के साथ-साथ इस चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।